Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज के इस video में हम लोग हमारा जो class 11th का biology है उसमें फर्स्ट यूनिट में जो साइंटिस्ट का biography दिया है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। जो जो पॉइंट्स इंपॉर्टेंट है मैंने उसको हाईलाइट किया है और जो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उसको भी मैंने बताया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं video को। हमारे साइंटिस्ट का नाम है Ernst Mayr. इनका जन्म हुआ था 1904 एंड डेथ हुआ था 2004 में, यानी अगर आप कैलकुलेट करोगे तो ये लगभग 100 इयर्स तक जिंदा थे, है ना। ये यहाँ पे इनका पिक्चर दिया हुआ है, ओके। सो वही यहाँ पे लिखा हुआ है कि born on 5 July 1904 in Kempten Germany, मतलब कैम्पटन जर्मनी में हुआ था। ये इवोल्यूशनरी बायोलॉजिस्ट थे, ओके। इन्हें हम लोग the Darwin of twenty century कहा कहते हैं। क्यों कहते हैं? डार्विन एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, उनकी तुलना इनसे क्यों की गई है? क्योंकि हमारे जो Ernst Mayr साहब है वो बहुत ही अच्छे साइंटिस्ट हैं। उन्होंने अपने करियर में बहुत ज़्यादा महानता प्राप्त किया है, इतना अच्छा से काम किया है, इसीलिए सबसे बड़े साइंटिस्ट डार्विन से इनकी तुलना की गई है। इसीलिए हम लोग इसे बीसवीं शताब्दी का डार्विन कहते हैं, यानी the Darwin of the twenty century, okay. The hundred greatest scientist of all time, एक सौ ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट, हमारे जो एक सौ महान साइंटिस्ट है, ग्रेट साइंटिस्ट है, उनमें से इनका नाम आता ही आता है, ओके। इनको हम स्किप नहीं कर सकते। ये भी हमारे एक महान ग्रेटेस्ट साइंटिस्ट है, इसीलिए इनको एक टाइटल मिला है। टाइटल है Alexander Agassiz professor of zoology emeritus, okay. Eighty years के करियर में इन्होंने रिसर्च किस किस में किया? Ornithology, taxonomy, zoogeography, evolution, systematics and the history and philosophy of biology, इन सब में इन्होंने रिसर्च किया। ये सबसे महान साइंटिस्ट क्यों माने जाते हैं? इन्होंने अपने करियर में इतना महानता किसमें प्राप्त किया, किस लिए ये इतने फेमस है, क्यों इस, इतना जाने जाते हैं? उसका रीज़न ये है कि इन्होंने जो है, है बायोलॉजिकल स्पीसीज़ का कॉन्सेप्ट इन्होंने ही दिया था। मतलब बायोलॉजिकल स्पीसीज़ का डेफिनेशन इन्होंने ही दिया था। बायोलॉजिकल स्पीसीज़ का डेफिनेशन ये कहता है कि अगर दो ऑर्गेनिज्म से वो जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करके अपना बेबी पैदा करते हैं, ओके, तो वो भी अगर वो बेबी फर्टाइल हुआ और वो आगे जाकर और बच्चे पैदा करने की क्षमता रखता है, तो ये जो हमारे दो ऑर्गेनिजम्स हैं वो सेम स्पीसीज़ के हैं। अदरवाइज़ अगर ये दो ऑर्गेनिज्म अलग-अलग स्पीसीज़ के होते तो इनका जो बच्चा होता वो फर्टाइल नहीं होता, वो आगे जाके बच्चे पैदा नहीं कर सकते। तो ये आप रिप्रोडक्शन में पढ़ोगे आगे। म्यूल है इसका एग्जाम्पल, जो डोंकी एंड हॉर्स के कॉम्बिनेशन से बना है और म्यूल आगे जाके बच्चे पैदा नहीं कर सकता है, ओके।
इन्हें ट्रिपल क्राउन ऑफ biology कहा गया है। क्यों कहा गया? क्योंकि इनको थ्री प्राइज से अवार्ड किया गया। फर्स्ट प्राइज़ है बल्जम प्राइज़, कब मिला? 1983 में। Second international prize for biology कब मिला? 1994 में। थर्ड है द क्रेफोर्ड प्राइज़, कब मिला? 1999 में। इसलिए इनको ट्रिपल क्राउन ऑफ biology कहा जाता है। डाइड एट एज, ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो died at the age of 100 in the year of 2004। हाँ, 2004 में ये मरे और 100 साल के एज में, मतलब 100 साल इनका हो गया था। तो ये था हमारे Ernst Mayr साहब के बारे में। जो जो हाईलाइट किया गया है वो सब इम्पोर्टेंट पॉइंट है। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस आपका ये है कि बायोलॉजिकल स्पीसीज़ का कॉन्सेप्ट हमारे Ernst Mayr साहब ने दिया था, सबसे इम्पोर्टेंट यही है। एंड नेक्स्ट है द डार्विन ऑफ ट्वेंटी सेंचुरी ये। ओके, तो आई होप आपको ये video अच्छी लगी होगी। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अच्छी लगी तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। ठीक है, bye bye, thank you for watching.